गणतंत्र दिवस का मौका है और देशवासियों के मन में देशभक्ति की भावना उफान पर है। ऐसे में अगर दर्शकों को एक बढ़िया पेट्रियोटिक फिल्म देखने को मिल जाए तो बात ही क्या हो। इसी फीलिंग को लिफ्ट करने के लिए ऋतिक रोशन और डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद लेकर आए हैं फिल्म Fighter. तो देर किस बात की, चलिए जानते हैं हमारे Review में कि दर्शकों की अदालत में Fighter पास हुई या फेल। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji का फिल्म Review सेक्शन। तो सबसे पहले बात करते हैं कहानी की। तो ये कहानी है स्क्वाड्रन लीडर शमशेर पठानिया उर्फ पैटी यानी ऋतिक रोशन और उसकी टीम की। पैटी की टीम में उसके साथ स्क्वाड्रन लीडर मीनल राठौड़ उर्फ मिनी यानी deepikapadukone, स्क्वाड्रन लीडर सरताज गिल उर्फ ताज यानी करण सिंह ग्रोवर और स्क्वाड्रन लीडर बशीर खान उर्फ बैश यानी अक्षय ओबरॉय और Fighter पायलट सुखी हैं। ये सभी टीम ड्रैगन का हिस्सा हैं, जिसे स्क्वाड्रन लीडर राकेश जयसिंह उर्फ रॉकी यानी अनिल कपूर ने इमरजेंसी में फर्स्ट रिस्पॉन्स के लिए तैयार किया है। पैटी एयरफोर्स का बेस्ट Fighter पायलट है, लेकिन उसके सीओ रॉकी को शुरुआत से ही वो पसंद नहीं है। पैटी हैंडसम है और अपने काम में बेस्ट है, लेकिन फिर भी उसकी आंखों में एक अजीब सी उदासी है। वो अपने साथ कुछ गलतियों का भार लेकर चल रहा है जिसे वो सुधार भी नहीं सकता और उनसे आगे भी नहीं बढ़ पा रहा। वहीं मिनी अपने परिवार की मर्जी के खिलाफ Fighter पायलट बनने के बाद अपनी जिंदगी अकेले बिता रही है। दोनों की मुलाकात जब एक टीम का हिस्सा बनने के दौरान होती है तो उनका एक दूसरे के लिए प्यार बढ़ना लाजमी था। लेकिन आपको याद दिला दें कि फिल्म उनके रोमांस पर नहीं बल्कि जाबाजी और हमारे जवानों के बारे में है। Fighter की कहानी में कुछ ऐसे ही जबरदस्त मोड़ आते हैं जो पैटी और मीनल सहित पूरी एयरफोर्स और भारत को हिला कर रख देते हैं। अपनी मुश्किलों का सामना ये टीम कैसे करेगी और दुश्मनों की हरकतों और जुर्रतों का क्या अंजाम होगा, ये फिल्म में देखने वाली बात है। डायरेक्शन की बात करें तो आपको बता दें कि डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद साल 2019 में ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ के साथ फिल्म वॉर लेकर आए थे। उस फिल्म में धमाकेदार एक्शन सीक्वेंस और स्टोरी थी जिसने दर्शकों का दिल भी खूब जीता था। उसके बाद उन्होंने शाहरुख खान की पठान बनाई और अब वो Fighter लेकर आए हैं। सिद्धार्थ आनंद के लिए अब कहा जा सकता है कि वो पेट्रियोटिक फिल्मों के एक्सपर्ट हो गए हैं। फिल्म Fighter में उन्होंने बढ़िया स्टोरी के साथ-साथ धमाकेदार एक्शन, एरियल एक्शन और इमोशंस भी डाले हैं। फिल्म गहराई के साथ फौजियों के बारे में बात करती है। इसकी शुरुआत जरूर पैटी के शो ऑफ करने से होती है, लेकिन इसके बाद फिल्म आपको जिस उड़ान पर लेकर जाती है उससे वापस आने का आपका मन नहीं होगा। मूवी का फर्स्ट हाफ जोश और लाइट फनी मोमेंट से भरा हुआ है। वहीं सेकेंड हाफ में इमोशंस और हाई एनर्जी ड्रामा का ऐसा कॉकटेल है कि देखकर आपको मजा भी आएगा और आप इमोशनल भी हो जाएंगे। इस फिल्म का फर्स्ट हाफ आपके अंदर जोश भरता है और सेकेंड हाफ आपको रुलाता है। Fighter शुरू से आखिर तक आपके मन को बांधे रखती है। इसकी एडिटिंग काफी क्रिस्प है और वीएफएक्स भी अच्छे खासे हैं। इनमें कमाल का एरियल एक्शन है जिसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी।
बॉलीवुड की इस पहली एरियल एक्शन फिल्म को सिद्धार्थ आनंद ने काफी मेहनत से बनाया है। वहीं सिद्धार्थ की बढ़िया राइटिंग और डायरेक्शन को कॉम्प्लीमेंट करती है उनकी बेहतरीन स्टार कास्ट। पैटी के रोल में ऋतिक रोशन काफी कमाल लगे हैं। बॉलीवुड के ग्रीक गॉड कहलाने वाले ऋतिक रोशन सभी के दिमाग में उनके हैंडसम लुक्स और हंक बॉडी के लिए रहते हैं, लेकिन Fighter के साथ उन्होंने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो हैंडसम इंसान होने के साथ-साथ एक बेहतरीन एक्टर भी हैं और ये बात हमें नहीं भूलनी चाहिए। ऋतिक का एक्शन, उनके स्टंट्स, उनका एटीट्यूड, उनकी डायलॉग डिलीवरी और उनके इमोशंस सब कुछ ऑन पॉइंट है। ऋतिक रोशन के अलावा अनिल कपूर ने अपने रोल को पूरे दिल से निभाया है। अनिल इंडस्ट्री के सबसे अच्छे एक्टर्स में से एक हैं और फिल्म में वो फिर से ये बात साबित कर रहे हैं। उनके किरदार रॉकी का गुस्सा, उनकी झुंझलाहट और अपनी टीम और अपने अपनों को लेकर उनकी भावनाएं आपके दिल तक पहुंचती हैं। मिनी के रोल में दीपिका पादुकोण ने भी अच्छा काम किया है। आंखों ही आंखों में ऋतिक संग रोमांस हो, जहाज उड़ाते हुए उनका कॉन्फिडेंस या फिर अपनी टीम के लिए उनका सपोर्ट, सब कुछ दीपिका आसानी से कर जाती है। ऋतिक और दीपिका की केमिस्ट्री काफी अच्छी लगी है। अगर उसे थोड़ा और एक्सप्लोर किया जाता तो स्क्रीन पर आग लगने वाली थी। वहीं सपोर्टिंग कास्ट के रोल में अक्षय ओबरॉय का काम काफी इंप्रेसिव है। वहीं उनका साथ करण सिंह ग्रोवर ने भी कमाल दिया है। करण को इतने वक्त के बाद बड़े पर्दे पर देखना काफी रिफ्रेशिंग था। इनके अलावा संजीदा शेख, तलत अजीज, मुश्ताक काक संग अन्य सपोर्टिंग एक्टर्स का काम भी कमाल का है। सभी अपने रोल में एकदम फिट बैठे हैं और उनकी मेहनत साफ झलकती है। वहीं Fighter के विलन अजहर अख्तर के रोल में ऋषभ शौने भी बेहतरीन लगे हैं। उनके एक्शन सीन्स भी बढ़िया हैं। फिल्म में कुछ कैमियो भी हैं जिन्हें देखकर आपको अच्छा महसूस होगा। वहीं फिल्म के म्यूजिक की बात करें तो फिल्म के गाने पहले से ही फैंस के फेवरेट बन गए हैं। मूवी का बैकग्राउंड स्कोर भी काफी अच्छा है। कुल मिलाकर अगर आपको अच्छा वीकेंड बिताना है तो Fighter को एक चांस देने में कोई हर्ज नहीं है। अगर बात रेटिंग की करें तो Reporter Ji के पैमाने पर Fighter को मिलते हैं पांच में से ढाई स्टार्स। अगर आपने ये फिल्म देखी है तो आपको हमारे Review कितना ठीक लगा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसे तमाम और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.